मुझा दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं ग्रास कर्प मचली के बारे में ग्रास कर्प ऐसी मचली है जिसमें सबसे कम लागत में सबसे ज़्यादा मुनाफ़ा कमा जा सकता है दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं कि मैंने मेरे तलाब में ग्रास कर्प के लिए जो घास है वो किस तरह से और कौन सी घास लगाया हुआ है आप देख पा रहे होंगे मैंने तलाब में दूप घास लगाया हुआ है उसे मैंने तलाब के मेड के उपर लगाया हुआ था जो बढ़ने के साथ नीचे की और जाती है और यहां काफी सौप घास भी होती है आप देख चुके होंगे यहां मेरे तलाब में जो घास तलाब के पानी तक पहुँच चुकी है उसे मचलियां भोजन के रुप में लेना शुरू भी कर दिया है तो दोस्तों आप भी दो गास इस तरह से मेरे के उपर लगा सकते हैं जो ग्रास कार्प के लिए काफी फायदा मन होगा और साथ साथ इस घास के लगाने से तलाब का मेरे भी मजबूत होता है जिससे बरसात की मोसम में तूटकर बहने से बच जाता है जाता है जाता है